नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे Maharashtra National Law University. यहाँ बहुत सारे टीचिंग पोजीशन में एंड रिसर्च असिस्टेंट के पोजीशन में vacancy निकला है बहुत सारे डिपार्टमेंट में। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहां जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। तो ये है इसका official notification, Maharashtra National Law University Mumbai. यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ मेंशन किया गया प्रोफेसर का vacancy, associate professor, assistant professor का vacancy है। नेम ऑफ द पोस्ट और कैटेगरी के हिसाब से यहाँ vacancy का जो डिटेल्स मेंशन किया गया है और लास्ट में टोटल मेंशन किया गया है। जैसे कि प्रोफेसर लॉ में प्रोफेसर चाहिए कितने, टोटल पाँच। ठीक इसी प्रकार associate professor चाहिए लॉ में पाँच, असिस्टेंट प्रोफेसर लॉ में चाहिए चार, असिस्टेंट प्रोफेसर इकोनॉमिक्स में चाहिए एक, असिस्टेंट प्रोफेसर सोशियोलॉजी में चाहिए दो और इसके अलावा रिसर्च असिस्टेंट लॉ में चाहिए पाँच। देन इसके अलावा यहाँ मेंशन किया गया है remuneration, remuneration will be as per the UGC regulation and the government of Maharashtra. Then हम थोड़ा सा नीचे चलेंगे, आप यहाँ देख सकते हो एलिजिबिलिटी के बारे में यहाँ मेंशन किया गया है। प्रोफेसर के लिए यहाँ मेंशन किया गया है कम से कम पीएचडी होना जरूरी है और उसके साथ साथ दस साल का एक्सपीरियंस होना बहुत जरूरी है और उसके साथ दस रिसर्च पेपर पब्लिश किया होना चाहिए। ठीक है, ठीक इसी प्रकार बाकी अदर कुछ आप देख सकते हो। एसोसिएट प्रोफेसर के लिए पीएचडी ऑल्सो मैंडेटरी, इसके साथ साथ मास्टर्स डिग्री में कम से कम पचपन परसेंट मार्क्स होना चाहिए और आठ साल का एक्सपीरियंस होना बहुत जरूरी है। बाकी कुछ एक्स्ट्रा एडिशनल मेंशन किया गया, आप देख सकते हो। ठीक इसी प्रकार assistant professor for law and other discipline, इसके लिए मास्टर्स डिग्री यहाँ कंपलसरी नहीं है, जो पीएचडी मास्टर्स डिग्री कंपलसरी है और उसके साथ साथ पचपन परसेंट मार्क कंपलसरी है। इसके साथ साथ यहाँ मेंशन किया गया है beside fulfilling the above qualification the candidate must have clear the national eligibility test, means NET clear होना बहुत जरूरी है, conducted by the UGC and CSIR. NET और स्लेट किसी भी होगा तो ये भी चलेगा। ठीक है, देन इसी के साथ साथ यहाँ मेंशन किया गया है रिसर्च असिस्टेंट है। रिसर्च असिस्टेंट के लिए जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है ये एलएलबी और एलएलएम, फ्रेशर एक्सपीरियंस कोई भी यहाँ अप्लाई कर सकता है। और रिसर्च असिस्टेंट के लिए जो अप्लाई करने का जो तरीका है यहाँ मेंशन किया गया है, applicant shall only submit their CV along with the statement of purpose of the approximately in 200 words. तो आपको सिर्फ सीवी भेजना है और उसमें आपका एक पर्पज मेंशन करना है 200 वर्ड का, जब किस चीज़ के लिए आप इस प्रकार का जॉब आप ढूंढ रहे हो और किस चीज़ के लिए आप इंटरेस्टेड हो इस पोजीशन के लिए। बाकी जो तीन पोजीशन है professor, assistant professor, associate professor के लिए, यहाँ देखिए नीचे मेंशन किया गया है। ऑनलाइन उनको अप्लाई करना पड़ेगा और इनका जो एज है सिक्सटी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ठीक है, यहाँ देखिए मेंशन किया गया, यहाँ एक लिंक भी दिया गया है।
ये है इसका लिंक, आप यहाँ देख सकते हो। यूनिवर्सिटी का एक लिंक मेंशन किया गया है। Application shall be made online via application gateway linked to this, एक यूनिवर्सिटी का लिंक दिया गया है और इस लिंक में आपको अप्लाई करना पड़ेगा। कब तक ना, थर्टीथ अगस्त 2021, यह है इसका लास्ट डेट, ठीक है। इसके अलावा आपको हार्ड कॉपी भी सेंड करना पड़ेगा। कब तक ना, फर्स्ट ऑफ सितंबर, यहाँ देखिए मेंशन किया गया फर्स्ट ऑफ सितंबर आपको हार्ड कॉपी मेंशन करना पड़ेगा यूनिवर्सिटी के एड्रेस में। इसके बाद आपका जो सिलेक्शन होगा ये रिटन टेस्ट हो सकता है, नहीं तो इंटरव्यू हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। बाकी आपको जो इंटरव्यू जब आपका होगा आपको तब आ, जो आने जाने का जो खर्च होता है जिसको हम टी ए डी ए बोलते हैं, ये भी आपको दिया जाएगा, ठीक है। तो अभी हम चलते हैं यूनिवर्सिटी के साइट में। यह है यूनिवर्सिटी का ऑफिशियल साइट। यहाँ देखिए नीचे मेंशन किया गया है vacancy, तो हम इसी के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। यहाँ आपको दिखाई देगा यही vacancy के बारे में डिस्कस किया गया है। जो सेकंड vacancy है यही ऊपर भी vacancy वही सेम है, मगर यहाँ थोड़ा बहुत कुछ मिस्टेक हुआ है, इसलिए इस एडवर्टाइजमेंट को फिर से इन्होंने पब्लिश किया है। यही vacancy है, देखिए इसी के यही vacancy मैंने अभी जो आपको दिखाया, इसी के नीचे आपको देखने के लिए मिलेगा इसका application form. Application form for the post of professor and associate professor, application form for the post of assistant professor. तो इसको आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करके आप इसको फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद इसके साथ सारे के सारे जो सपोर्टिव डॉक्यूमेंट्स है इसको अटैच करके आपको हार्ड कॉपी भी भेजना है एंड सॉफ्ट कॉपी भी भेजना है। सॉफ्ट कॉपी भेजने का जो एड्रेस क्या है, ये है इसका ईमेल आईडी। आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ के ईमेल आईडी दिया गया है, इस ईमेल आईडी पर आपको भेजना है, ठीक है। और इसका लास्ट डेट जैसे कि मैंने बताया थर्टीथ अगस्त 2021 और हार्ड कॉपी पहुंचने का जो लास्ट डेट है ये है फर्स्ट सितंबर 2021। तो ये था इसका डिटेल्स, और जो भी आप इंटरेस्टेड हो आप जितना जल्दी हो सके अप्लाई कर लीजिए। इसका जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से आपको डिटेल्स मिल जाएगा। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्यूचर में जो भी Notification आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। So thank you, all the best.